Hello guys, आज हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं कि अभी समय आ रहा है ISS की जो एग्ज़ाम है 2023 की वो होने वाली है। पिछले क्लास साल की भी एग्ज़ाम हुई थी, इस साल की एग्ज़ाम होने वाली है और it's now time for those who are well prepared कि एक बार वो अपने आप को टेस्ट कर लें कि whether I am able to, I am ready to go to the exam और नॉट। तो इसके लिए आप अपने आप को सेटिस्फाई करेंगे, अपने आप को आपको वर्क करना है। अब आपको अपने आप को टेस्ट करना है। ये टेस्टिंग जरूरी है क्योंकि अगर आप विदाउट टेस्टिंग चले गए then there are a lot of psychological problems, a lot of phobias, all those things will come to your mind. और एग्जाम में इन सब चीज़ों से बच के रहना चाहिए। और एक बहुत ही अच्छी सी क्वालिटी होती है ना, मैं एक बात जानता हूं कि जो साइकोलॉजी, जो फिलोसफी कहती है, उन बातों को अगर सच में लाइफ में उतारी जाए तो वो काफ़ी अच्छी होती है। और उसका मैं एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल देता हूं। आप सब लोग जानते हैं कि एक 21 डेज फॉर्मूला होता है। वन ट्वेंटी वन डेज का मतलब क्या होता है कि अगर आप किसी भी पार्टिकुलर चीज़ को 21 दिनों तक, 21 डेज तक कंप्लीटली करते हैं ना, मतलब एज it is जो आप चाहते हैं, तो वो आपकी आदतों में, आपकी हैबिट्स में आ जाता है। ऐसा माना जाता है कि अगर आप किसी भी चीज़ को 21 डेज, कुछ लोग कहते हैं 23 डेज करते हैं, तो वो आपकी आदतों में आ जाता है। इस फॉर्मूला को ठीक करने के लिए हमने ये कहा कि क्यों ना हम TEST SERIES की बात करें। आपको भी पता है practice makes a man perfect. मैं बार-बार उन चीज़ों को दोहराना नहीं चाहता हूं, मैं केवल आपको ये बतलाना चाहता हूं कि why you should purchase the Sunrise Classes test series. क्यों आपको SUNRISE CLASSES की online TEST SERIES लेनी चाहिए, मैं आपको केवल ये बतलाने का प्रयास करूंगा। ठीक है, तो ये आपका, मैं इस पे नहीं बतलाऊंगा, डायरेक्टली वेबसाइट पे आता हूं और वेबसाइट पे आकर के ही आपको समझाऊंगा सारी चीज़ें कि क्यों आपकी जो है ISS और ऑनलाइन क्यों लेनी चाहिए और ऑफलाइन क्यों लेनी चाहिए। दोनों में डिफरेंस ऑब्वियसली है। देखिए, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अब फुल्ली प्रिपेयर्ड हैं, ऑनलाइन भी ले सकते हैं, ऑफलाइन भी ले सकते हैं। ऑफलाइन में आप आ करके देंगे, यानी कि कुछ बच्चे चाहते हैं कि सर मेरे ना घर पे उतना अच्छा एनवायरनमेंट नहीं मिल पाता है, तो मुझे ना दिल्ली आकर के कुछ दिन के लिए रहेंगे और दो तीन महीने रह करके हम TEST SERIES दे करके एग्जाम निकाल लेंगे, that's it. ठीक है, दूसरे बच्चे वो होते हैं जिनको लगता है कि नहीं, मैं घर पे मैं सेल्फ डिसिप्लिन्ड हूं। अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन्ड हैं, जो हर किसी को लगता है कि हम सेल्फ डिसिप्लिन्ड हैं लेकिन होते नहीं हैं, अगर आप सच में सेल्फ डिसिप्लिन है फिर तो ONLINE TEST SERIES ले लीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। भगवान से मैं प्रार्थना करता हूं कि आपका हो, ठीक है, ये बहुत जरूरी है और हमारी शुभकामनाएं होंगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप सेल्फ डिसिप्लिन्ड नहीं है तो क्या होता है कि दो चीजें होती है, या तो खुद को कंट्रोल कर लीजिए या किसी को अपना कंट्रोल दे दीजिए, है कि नहीं। या तो खुद का रिमोट कंट्रोल खुद के हाथ में रखिए तो खुद को कंट्रोल में रखिए, नहीं तो खुद का कंट्रोल किसी और के हाथ में दे दीजिए। तो जब आप यहाँ आ जाएंगे हमारे यहाँ तो आपका कंट्रोल जो है मेरे हाथ में आ जाएगा, यानी कि फिर आपको हम करवाएंगे काम और फिर आप उस काम को करेंगे, दैट्स इट। आपको अपने ऊपर फोर्स नहीं करना पड़ेगा। ये दोनों वेज हैं। तो ONLINE TEST SERIES भी चल रही है, offline TEST SERIES भी स्टार्ट होने वाली है, ONLINE TEST SERIES चल भी रही है, एक नेक्स्ट शेड्यूल भी आने वाला है। तो ये दोनों चीजें होंगी, ठीक है। मैं आपको बतला रहा हूं कि क्यों आपको ISS की ONLINE TEST SERIES SUNRISE CLASSES के पास ही लेनी चाहिए, क्यों कहीं और नहीं, है ना भाई। क्वेश्चन बहुत ही ये है और मैं हमेशा स्टूडेंट के साइड से सोचता हूं, तो क्यों हम SUNRISE CLASSES के पास ही लेंगे, ये आपको मैं समझा रहा हूं, ठीक। चलिए बतलाता हूं, ड्रॉबैक्स भी बतलाऊंगा अगर कहीं पे जरूरत पड़ेगी तो। तो हम देखते हैं, वन सेकेंड, यस। तो मैं SUNRISE CLASSES की पहले तो वेबसाइट पे आता हूं और इसको ओपन करता हूं। मैं पहले समझने का प्रयास करूंगा, समझाने का प्रयास करूंगा कि ऐसा क्या हम देते हैं जो और जगह पे नहीं मिलती है, ठीक है, वो चीज़ हम आपको समझाएंगे। देखिए एक बैच भी आ रही है, इसके बारे में नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और ये चीज़ें जो है आपको देखने को मिल रही हैं। तो बैच के बारे में आप देख सकते हैं। अब मैं आपको बतलाने वाला हूं कि क्यों जो है आपको SUNRISE CLASSES की ही लेनी चाहिए। तो मैं पहले तो कोर्स लिस्ट पे आ जाता हूं। ISS की भी ले सकते हैं, RBI DSIM की भी ले सकते हैं, ONLINE TEST SERIES। RBI DSIM की केवल ONLINE TEST SERIES होती है, ऑफलाइन इसलिए नहीं होती है क्योंकि आपको केवल और केवल ऑनलाइन ही एग्जाम होती है, ऑफलाइन मोड में एग्जाम नहीं होती है। तो फोबिया की तो कोई बात ही नहीं है, ऑनलाइन ही आपको तैयार करना है, ठीक। ये चीजें हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका हो गया। एक COMBO भी है जिसमें ISS की ऑनलाइन ले सकते हैं और आरबीआई की भी ऑनलाइन ले सकते हैं। ये ऑनलाइन वाले में ही COMBO चलता है, ऑफलाइन वाले में COMBO नहीं चलता है, ठीक है। ऑफलाइन में केवल offline TEST SERIES लेंगे। देखिए अगर आप COMBO लेते हैं, फी स्ट्रक्चर आप इस पर क्लिक करके जा करके देख सकेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे लॉगिन कर देता हूँ अपने वाले आईडी से और कोई भी मेरा आईडी का पासवर्ड नहीं देखेगा, ठीक है। चलिए मैं इसको यहाँ पे, ताकि मैं फुल एक्सेसिबिलिटी ले पाऊँ। आप लोग अगर हमारे यहाँ लॉगिन कर लेते हैं तो आपकी फुल एक्सेसिबिलिटी मिल जाती है।
एंड ठीक है, तो ये हम लॉगिन कर रहे हैं और लॉगिन करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये मैंने लॉगिन कर लिया है और इसके बाद हम सारी चीज़ों को देख सकते हैं। ठीक, तो देखिए फी स्ट्रक्चर पे भी दिखा दूंगा, डेमो सेशन तो आप देखना चाहें तो डेमो सेशन देख सकते हैं, लॉगिन करना उसके लिए भी नेसेसरी होगी। सबसे पहले आते हैं, देखिए COMBO कोर्स को समझा देता हूं, इसमें ISS की भी है, आरबीआई की भी है। मैं आपको 100% सारी चीजें समझा देता हूं। जो चीजें लिखी हुई है वैसे तो एज it is मिलेंगी, लेकिन उसमें क्या क्या किस तरीके से वो लिखा गया है, क्या उसका मेन मीनिंग है, वो भी समझा दूंगा। एंड फिर क्यों आपको SUNRISE CLASSES का ही लेना चाहिए ये समझा दूंगा, गौर कीजिएगा। पहले मैं इसका फी स्ट्रक्चर दिखाता हूं। ये COMBO का फी स्ट्रक्चर है ONLINE TEST SERIES का। मैं यहाँ ओपन करता हूँ और इसका फी स्ट्रक्चर आपको दिखाता हूँ। ये देख लीजिए, फी स्ट्रक्चर COMBO का ISS plus RBI DSIM grade B ONLINE TEST SERIES का है। यहाँ से आपको एक पे बटन दिख रहा होगा रेड कलर में, इस पे बटन पे आप टेन थाउजेंड फी है, इस पे क्लिक करेंगे, अपना जो भी पूछा जाएगा क्रीडेंशियल वो पुट करेंगे, पेमेंट डालेंगे और जो भी आपका है इसमें आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, जैसे आप लोग कहते हैं ना सर ईएमआई पे मिल जाएगा, तो ईएमआई हम नहीं प्रोवाइड करते, वो आपकी बैंक प्रोवाइड करती है। ठीक है, तो ईएमआई आपको फैसिलिटी है, आपका अगर बैंक आपको देना चाहता है तो ये पेमेंट गेटवे से है। लेकिन पेमेंट गेटवे वाले में एक प्रॉब्लम है कि पेमेंट गेटवे का चार्ज लग जाता है। ठीक है, वो चार्ज हम आपका बियर नहीं करते हैं, वो चार्ज जो है हमारे पास आता भी नहीं है, जो पेमेंट गेटवे सर्विस देते हैं उनके पास जाता है। ठीक है, इसके अलावे आप अगर पेमेंट गेटवे नहीं देना चाहते हैं तो आप क्यूआर कोड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। ये पेमेंट देख लीजिए, यहाँ से खुलेगा और ये जो है ये एक मैनुअल पेमेंट सर्विस है, यहाँ पे पेमेंट राधा रमन चौधरी के नाम से होगा। ठीक है, और ये देख लीजिए पेमेंट करने के बाद आपको इस पार्टिकुलर केस में क्या करना होगा कि इस पार्टिकुलर केस में वन सेकेंड, ये I think कुछ दूसरा खुल गया, चलिए वो पी इंटरेस्ट का पेज खुल गया। मैं यहाँ कह रहा हूँ कि आपका जो है, मैं लिख करके इस पे दे दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए, ये आपका जो है राधा रमन चौधरी के नाम पे पेमेंट होगा। और उसके बाद या तो आप SUNRISE CLASSES ISS जो इसकी ऑफिशियल ईमेल आईडी है उस पर आप इसका स्क्रीनशॉट शेयर कर देंगे जो भी आप पेमेंट करेंगे, क्यों तो ये मैनुअल पेमेंट सर्विस है, आप जानते ही हैं। और या फिर WhatsApp पे कर देंगे, जो इसका ऑफिशियल WhatsApp है उस पर आप कर सकेंगे। तो और स्क्रीनशॉट शेयर करने के तुरंत बाद आप एडमिशन फॉर्म फिल कर लेंगे। एडमिशन फॉर्म जो है मैं आपको दिखा दूं, एडमिशन फॉर्म हर वेबसाइट के ऊपर में ही दिया गया है एडमिशन फॉर्म, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एडमिशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। उसमें जो भी डिटेल दी गई है करेक्टली डालिएगा। क्यों? क्योंकि आप जब पेमेंट करने के बाद आप जो हमारी टीम है वो एक बार चेक करती है, रीचेक करने के बाद उनके पास बहुत सारे सोर्सेस है भाई, तो <laughs> बोल रहा हूँ टेक्निकल बंदे हैं, इनके पास बहुत सारे सोर्सेस हैं, तो वो रीचेक करेगी फिर ही आपको जो है एक्सेस देगी। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आप करेंगे तो आपको एक्सेसिबिलिटी रोक दी जाएगी, ये बात भी ध्यान रखें। तो ये आप कर सकते हैं, ठीक है। और फिर इस पे जो है आप पेमेंट कर सकते हैं, इस पे कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस आपको नहीं लगेंगे, ठीक है। एक्स्ट्रा चार्ज एक रुपया भी नहीं लगेगा, जो कहा जाएगा वही पेमेंट लिया जाएगा। तो ये आपका हो गया। अब मैं आपको बतलाता हूँ जो इसकी कोर्स डिजाइन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। ये तो था फी स्ट्रक्चर ना, अब हम लोग इस पे आ गए और देखिए डिटेल्स ऑफ द कोर्स में जाते हैं। तो डिटेल्स ऑफ द कोर्स में जब जाएंगे, जो ही आप यहाँ पे आएंगे ना तो आपको चैट करने का ऑप्शन आ जाएगा। चैट भी आप कर सकेंगे हमारी टीम के साथ, लेकिन सबसे इंस्टेंट रिप्लाई लेना है तो आप WhatsApp करेंगे तो ज़्यादा इंस्टेंट रिप्लाई आएगा। अब मेरा कहना है कि ये दस हज़ार रुपये में आपको टोटल क्यों हमें मतलब आपको लेना चाहिए अगर आप ISS और आरबीआई दोनों की तैयारी करते हैं। देखो पहली बात, कुछ बच्चे ये कहते हैं कि जो हमारी इंक्वायरी टीम हमें बतलाती है कि सर हमें दो को दो पेपर नहीं मिल जाएगा। अरे भाई तुम तैयारी कर रहे हो या सब्जी खरीदने जा रहे हो, समझ रहे हो कि हमें एक पाव दे दो। समझिए मेरी बात को, आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैंने क्या कहा, 23 डेज फॉर्मूला लगाइए अपने लाइफ को, मतलब ऐसे मतलब दो रुपये चार रुपये के लिए लाइफ को बर्बाद मत करो। समझो मेरी बात को, मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अच्छे से कीजिए, अगर आप तैयार हैं तो लीजिए, कोई जबरदस्ती नहीं है कि आपको मतलब मेरे यहां ही लेना है, बिल्कुल कोई ऐसा जबरदस्ती बिल्कुल नहीं है। आपको मैं कह रहा हूं कि अगर आप फुल्ली प्रिपेयर्ड हैं, आप इस साल के एग्जाम के लिए आपकी तैयारी हो चुकी है तब लीजिए। केवल आप TEST SERIES ले रहे हैं, अगर आपकी तैयारी नहीं हुई है तो आप फिर कोर्स लीजिए ना, फिर इसमें TEST SERIES उसमें ऑटोमेटिक इंक्लूडेड होगा, उसमें आपको इंटरनल टेस्ट भी होगा। मैंने जैसा कहा था पिछले साल भी कहा था मैंने कि भाई साहब क्लास स्टार्ट होगा, 20 दिन के अंदर टेस्ट स्टार्ट होगा, और हमने किया, अभी भी टेस्ट चल रहे हैं और सालों भर चलते रहेंगे, हर वीक पर, पर संडे, हर संडे को टेस्ट होता है। आप पूछ लीजिए जो हमारे यहाँ बच्चे लेते हैं, तो हर संडे को टेस्ट हो रहा है, टेस्ट चल रहा है, अभी भी चल रहा है, पीछे मतलब सितंबर से स्टार्ट हुआ था, अभी तक चलता जा रहा है, चलता जा रहा है और रेगुलर चलता ही रहेगा। मतलब बीच में ये भी टेस्ट स्टार्ट हो गया, लेकिन वो टेस्ट बच्चे परेशान हो जाते हैं, इतना पढ़ना पड़ता है, ठीक है। पढ़ाना तो पड़ेगा, मैं पढ़ाऊंगा, सीधा सा क्वेश्चन है, समझिए। ये 90 मॉड्यूल बोल रहा हूं भाई, खेल हंसी नहीं है। कहीं पे भी आप अगर देखोगे तो 10 टेस्ट पेपर, 12 टेस्ट पेपर, मतलब टोटल 6 मिला के, मतलब 2 या 3 टेस्ट पेपर देगा, और मतलब सिक्स थ्री या एटीन, एटीन पे टेस्ट पेपर के आपके फाइव थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड ले लेंगे। यहाँ पे टोटल 90 टेस्ट पेपर के आपको दिए जा रहे हैं और मात्र टेन थाउजेंड रुपीज़ लिया जा रहा है। आप चेक कर सकते हैं, मैं मतलब क्रॉस कॉस्ट इफेक्टिव भयंकर तरीके से। मेरा मेन मकसद क्या है वो समझाता हूं। मेरा मेन मकसद ये है कि आप तैयारी इतनी कर लो, मतलब हमारी जो TEST SERIES है उसमें इतने क्वेश्चन आ गए, इतने क्वेश्चन आपकी कवरेज हो गई कि आप अगर, आप अगर 100% इसको टेस्ट को दे लेते हैं ना, तो मुझे लगता है कि 80 to 90% question as it is data change करके या एज इट इज मिल जाएंगे। मैं हमेशा कहता हूं, पिछले साल भी मैंने कहा था न्यूमेरिकल एनालिसिस का 18 क्वेश्चन लड़ा है, भरोसा हो नहीं हो तो चेक कर लो। जो हमारे बच्चे हैं उनको तो भरोसा हो जाता है, जब आ जाते हैं तब नहीं आते हैं। तो अब मैं कभी-कभी कहता भी हूं कि मैं कैसे बतलाऊं लोगों को कि मैं क्या प्रोवाइड करता हूं, बिकॉज जो चीज़ें मैं देता हूं उन चीज़ों की पहुंच आप ही लोग बतलाएंगे लोगों को, ये चीज़ें हैं। अब गौर कीजिए, खैर कोई दिक्कत नहीं है। कहता है कि this test is built with proper care for complete practice. बिल्कुल कवरेज कंप्लीट होगी, इसीलिए जब आप देखते हैं कुछ बच्चे कहते हैं कि सर सब्जेक्टिव का भी सॉल्यूशन दे दीजिएगा, नहीं दे सकता हूं, क्योंकि अगर आपको सब्जेक्टिव का सॉल्यूशन दूंगा तो जो हमारे यहाँ बच्चे पढ़ने आए हैं उन लोगों का क्या, क्योंकि मैंने क्या कहा कंप्लीट प्रैक्टिस दे रहा हूं, मतलब ये कि अगर मैं केवल इसकी सारे के सॉल्यूशन दे दूं ना तो फिर पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। बात समझ रहे हो? तो 10,000 में और कोई आदमी 30 या 40,000 दे के आ रहा है तो दोनों में डिफरेंस तो है, तो इसलिए वो नहीं दे सकता हूं। सब्जेक्टिव पेपर के सॉल्यूशन नहीं, ऑब्जेक्टिव के सॉल्यूशन फुल्ली देता हूं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव के इसलिए कि ऑब्जेक्टिव में कॉन्सेप्ट तो आपको ऐसे भी समझ में आती है और हम भी कॉन्सेप्ट लगभग बतला देते हैं, और क्यों तो उसमें कॉन्सेप्ट्स और भी हैं, लेकिन सब्जेक्टिव में 100% कवरेज है। ऑब्जेक्टिव में 100% कितना भी बतला दूं, कितने भी क्वेश्चन करा दूं, तो केवल क्वेश्चन ही करा रहा हूं ना, समझ में आ रहा है। तो ये चीजें हैं, 100% नॉलेज इसमें आपको मिल जाएगा। अगर आप सच में तैयारी कर चुके हैं, मतलब आपकी तैयारी लग रही है कि नहीं सर अब हम इस बार देंगे और आर या पार की लड़ाई है, है ना, कांग्रेस एंड बीजेपी, आर या पार की लड़ाई है, तो उस केस में आप इसको कर सकते हैं। ये है TEST SERIES comprehensive in the sense they will cover the entire topic, वही चीज है। कहता है कि the most crucial benefit of test series is that they reveal the aspirant the subject they still need to learn, allowing them to concentrate their future study on those subjects and devote little additional time to the subject they are already knowledgeable with. इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि आप उन टॉपिक्स को देखिए, क्या होता है पहले का अगर आप देखेंगे तो इकोनोमेट्रिक्स का मैं बात करता हूं, पहले जो टॉपिक्स आते थे गुजराती सर की बुक से मिल जाते थे, अब गुजराती सर से मिलते हैं, मैं नहीं कहता स्टैंडर्ड बुक है, लेकिन एडवांस टॉपिक्स भी आ रहे हैं और मैं लिख के दे सकता हूं कि वो टॉपिक्स हमारे यहाँ नोट्स में हैं, हमारे एग्जाम्स में हैं, तो आप अगर इसको देते हैं ना तो वो टॉपिक्स भी कवर हो जाएंगे जो आप अभी तक नहीं कर पाए।
ठीक है, अगर आपकी तैयारी है तो आप दीजिए, आपकी उन कमजोर वाले पार्ट को भी दिखाया जाएगा कि ये कमजोर पार्ट है और काफी बेहतरीन तरीके से। ठीक है, दूसरी चीज, psychology has long recognized that learning something at different times will increase memory retention. ये भी आपको है, आपको भी पता है कि रैंडम तरीके से अगर कोई चीज पढ़ा जाए तो पढ़ने में भी मजा आता है, साइकोलॉजी इस बात को कहती है। नेक्स्ट कहता है कि test series enhance early learning and spacing out of learning which is likely to boost retention because they motivate revision and studying. Revision का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? TEST SERIES। और रिवीजन मैं एक दो नहीं दस करवा रहा हूं, मतलब तीन तीन दिन का शिफ्ट होगा, और तीन तीन दिन का शिफ्ट होगा मतलब तीस दिन, तीस दिन दोनों टाइम टेस्ट दोगे, तेईस दिन में हमने कहा है कि इंसान वैसा करने लगता है जैसा वो देख रहा है। और प्लस में ऑनलाइन वालों के लिए बेनिफिट बतलाऊं, एक टेस्ट को तीन बार दे सकते हो और तीनों बार कॉपी चेक करके हम आपको देंगे। ये अब है, अगले साल रहेगा या नहीं नहीं पता, इस साल है तो अगर बेनिफिट लेना है तो ले लो, ठीक। तो इसलिए ध्यान रहे, क्यों तो नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ रहे हैं और जो जो नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ेंगे तो नंबर ऑफ पर्सन्स तो बढ़ा रहा हूं, लेकिन कितना बढ़ाऊं, क्या है ना, कॉपी चेक करने वाले मिलते नहीं हैं, ठीक है। ये STATISTICS का फील्ड है, नहीं मिलते हैं, बहुत कम लोग मिलते हैं जो मतलब उस इंटेलेक्चुअल लेवल से, क्योंकि उनके इंटरव्यू के बिना तो उनको रखूंगा नहीं, और नहीं मिलते हैं भाई, मैं क्या करूं, आप लोग को मतलब अगर है कोई तो बतलाइए, ठीक है। मैं देखता हूँ कॉपी चेक करने वाले नहीं मिलते हैं। फिर है तो मतलब जनरली जो है मतलब बहुत कम इंसान मिल पाता है जो कि हमारी मदद कर सके, ठीक है। उसके अलावा test series enhance early learning and spacing out learning which is likely to, मतलब रिवीजन का बात किया गया। सम एस्पायरेंट्स वरी और anxiety around the exam process, बिल्कुल अगर आपको कोई एंजाइटी है तो आप एग्जाम दीजिए। एंड, uh, एक बहुत अच्छी फैसिलिटी दे दी गई है कि अगर आपको कोई दिक्कत है, मतलब एग्जाम के, देखिए क्वेश्चन का आंसर तो नहीं बतलाया जाएगा, क्यों? क्योंकि उसको थोड़ा सा प्रेफरेंस दिया जाता है हमारे वो बच्चे जो हमारे इंटरनल क्लासेस में हैं। उसके अलावा जो जैसे सर ये कमजोर पार्ट है मेरा तो क्या करें, ये जरूर समझा दिया जाएगा। और ये कमजोर पार्ट है तो कैसे आपको पता चला कि कमजोर पार्ट है, ये सब फीडबैक फैसिलिटी वीडियो के माध्यम से, मतलब वन टू वन जूम के ऊपर आपसे बात करके दिया जा सकेगा अगर आप चाहेंगे तो, क्योंकि ये ऑन डिमांड है, आपकी इच्छा होगी तो ही, जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि टेस्ट दें, हमको आपसे क्या मतलब। पेपर वन एंड टू की फैसिलिटी है कि उसमें आप जो ही टेस्ट देंगे ना, आपका ऑटोमेटिकली उसी समय स्कोर कार्ड आ जाएगा। अगर स्कोर कार्ड आ जाएगा, आपका कितना परसेंट मार्क्स आया, निगेटिव मार्किंग कितने परसेंट की हुई, सब कुछ दिख जाएगा वहीं पे, और आपको वहीं पे रिजल्ट दिख जाएगा ऑन the spot, उसका सॉल्यूशन भी आ जाएगा, सारा का सारा एक्सप्लेनेशन के साथ सारा क्वेश्चन पेपर आ जाएगा। तो ये आपको एक बेटर बेनिफिट दे रहा है। तो ऑब्जेक्टिव में तो ऑन the spot हो जाएगा, सब्जेक्टिव के लिए दस दिन का टाइम लेता हूँ, क्यों? तो कॉपीज बहुत ज़्यादा हो जाती है तो कॉपी चेक करना पड़ता है। और क्या है ना, पेपर फोर आदि की कुछ कॉपीज ऐसी है जो पार्टिकुलरली मुझे ही चेक करना पड़ता है, ज़्यादा कोई मिलते ही नहीं है।
है कि नहीं? कुछ टॉपिक्स के तो हैं कि मतलब जो डाउट एक्सपर्ट हैं उनको लोगों को बैठा देता हूँ, TEST SERIES team में उन्हीं लोगों को रखता हूँ, तो वो लोग चेक कर देते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा संख्या में लोगों को रखना STATISTICS फील्ड में पॉसिबल भी नहीं है, ठीक है। जो भी आ, करते हैं, एक एग्ज़ाम है, टेक्निकल एग्ज़ाम है, आपको पता ही है कि इस लेवल के जो टीचर हैं वो नहीं मिल पाते हैं, डाउट एक्सपर्ट अच्छे मिलने मुश्किल हो जाते हैं, और अगर मिलते भी हैं ना तो वो सारे डाउट हमसे ही करवाते हैं, फिर तो फायदा क्या होगा, ठीक है। चलिए, उसके बाद टाइम मैनेजमेंट इसमें आपको सीखने को मिल जाएगा, ठीक है, और फाइनल टेस्ट में कैसा आने वाला है वो भी आपको दिखेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें ना पूरा तरीके से कवर अप किया गया है, पूरा कवर अप किया गया है। और सोच के देखिए ना, अगर आप इसमें जैसे वहाँ ऑप्शनल क्वेश्चन होता है, यहाँ भी ऑप्शनल होगा, और क्वेश्चन रिपीट नहीं करता हूँ, ये पक्की है कि रिपीट नहीं होता क्वेश्चन, इसलिए मैं इसको तीन बार बनाने कहता हूँ, एक बार से तो नहीं होगा, तीन बार बनाओ, ठीक है। तो ये चीजें हैं। इसके लिए आपको मोबाइल होना चाहिए या डिवाइस विथ इंटरनेट आप कर सकते हैं। कोर्स में क्या-क्या दिया जाएगा, तो एक फ्री ट्रायल जो है वो आपको दिया जाएगा, देख लीजिए ये फ्री ट्रायल की वेबसाइट है, आपको फ्री ट्रायल दिया गया है, आप फ्री ट्रायल पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। इस पे फ्री, इस पे क्लिक करेंगे तो आप फ्री ट्रायल दे लेंगे, general English, general studies, paper one, paper two, paper three, तो आप दे सकते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मतलब ISS का भी दे सकते हैं और RBI DSIM का भी दे सकते हैं फ्री ट्रायल। TEST SERIES जो है पहली बात, दूसरी बात ये, ये TEST SERIES सपोज कीजिए इस साल आपने लिया, ठीक, और आपने इस साल एक बार दिया TEST SERIES, अब आपको TEST SERIES का टाइम नहीं है आपके पास, अब आप एग्जाम देंगे, एंड अगर इस साल आपका हो गया तो फिर ताली बजाएँगे, लेकिन अगर नहीं हुआ, सपोज कीजिए अगर आपका इस साल किसी भी रीजन से, ड्यू टू एनी रीजन, तो क्या होता है कि फिर अगले साल सर लेना पड़ेगा क्या? नहीं लेना पड़ेगा, घबराइए नहीं, बिल्कुल नहीं आपको दोबारा पेमेंट करना पड़ेगा, आप फिर से अगले साल जो है टेस्ट दे सकेंगे, ठीक, क्योंकि आपको तीन बार दिया गया है, तो या तो तीन बार आप खत्म कर लें एक साल में, या तीन बार दो साल में खत्म कर लें, या तीन बार तीन साल में खत्म कर लें। तीन साल से ज्यादा लोगे ना तो फिर कोई मतलब नहीं बनता यार, है ना। तो तीन साल से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, मुझे लगता है कि उससे पहले आपका रिजल्ट हो जाएगा। मुझे अगर आपने तैयारी कर ली और नहीं किया तो उससे पहले आ जाइए मेरे पास, तैयारी कीजिए, क्योंकि फिर मतलब इसका मतलब है कि तैयारी नहीं है, एक साल नहीं हुआ, दूसरे साल भी नहीं हुआ, तो मतलब तैयारी नहीं है यार, समझो। दूसरा, assessment and all India ranking जो है, ध्यान रहे, assessment and all India ranking paper का तब दिया जाएगा जब आप टोटल पेपर का मॉड्यूल, मतलब जैसे आपको मैंने कहा, तो मैं यहाँ पे समझा देता हूँ कि अगर आपने मॉड्यूल वन कह दिया, सपोज कीजिए कि मैंने ये कह दिया कि ये है अपना, देखिए मेरा क्या होगा यहाँ पे मॉड्यूल वाइज दिया जा रहा है, मॉड्यूल वन टू टेन रहता है, ठीक है। तो जैसे वन मॉड्यूल है, वन मॉड्यूल का मतलब है सिक्स पेपर, सिक्स पेपर, जैसे आपके एग्जाम के सिक्स पेपर होते हैं थ्री डेज, तो ऐसे ऐसे टेन इंटू थ्री मतलब thirty days and sixty test paper हैं। तो अगर आप देखेंगे तो वन मॉड्यूल अगर आप देते हैं तो इसमें होगा GS GE paper one two three and four, मतलब अगर आप केवल ISS का दे रहे हैं तो, तो ISS का जब आप टोटल सिक्स पेपर्स दे देंगे, मतलब मॉड्यूल वन का सारा का सारा, तो आपको एक परफॉर्मेंस कार्ड दिया जाएगा। उस परफॉर्मेंस कार्ड में आपके मार्क्स लिखे होंगे, आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग लिखी होगी एस्टिमेटेड। और ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि केवल हमारे बच्चे, हमारे बच्चे जो देंगे वो तो ठीक है, इसके बेसिस पे हम और भी अपने सोर्सेस से पता करके और फिर आपको एक ऑल इंडिया रैंकिंग देते हैं, एक एस्टिमेट देते हैं on the basis of historical data. तो वो एक एस्टिमेटेड आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग होगी, मतलब इससे आपको पता चलेगा कि मेरा इस साल होगा या नहीं होगा, वो पहले ही मैं बतला दूंगा आपको, ठीक है। तो ये आपका जीएसजी पेपर वन टू थ्री फोर आपका होगा। इसी तरीके से सेकेंड मॉड्यूल का, थर्ड मॉड्यूल का, फोर्थ मॉड्यूल का, फिफ्थ मॉड्यूल का, सिक्स्थ मॉड्यूल का, और इसमें अटेम्प्ट भी काउंट होता है, मतलब first module first attempt, first module second attempt, first module third attempt, तीन अटेम्प्ट है। तो मतलब आप अगर पहली बार करेंगे तो पहली बार, सेकेंड टाइम करेंगे तो सेकेंड टाइम, थर्ड टाइम करेंगे तो थर्ड टाइम, तो ये आप दे सकते हैं। इसके लिए दो चीज़ें की गई है, एक टाइमिंग शेड्यूल भी की गई है, दूसरा कि कुछ बच्चे कहते हैं सर मुझे जॉब है, तो उनके लिए फ्लेक्सिबल टाइमिंग भी है। उसके बाद की बात कही जाती है, आ, देख लीजिए यहाँ कहा जाता है कि correct answer, approximate score, approximate नहीं रहता सही है, zero point three three negative marking की जाती है। Note and explanation of objective paper display हो जाएगा, जो ही आप एग्जाम देंगे ऑन the spot वहीं डिस्प्ले हो जाएगा। ध्यान रहे विंडो बंद मत कीजिएगा, विंडो बंद करेंगे तो फिर वो हट जाएगा, फिर दोबारा आप लॉग आउट हो जाएंगे, लॉग आउट होने के बाद फिर से लॉग इन नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है। लॉग इन करेंगे तो दूसरा आइटम माना जाएगा। For subjective answer writing, answer book जो होना चाहिए वो मतलब अच्छे से आप तैयार करेंगे, क्योंकि आप ऑनलाइन ले रहे हैं तो थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा। और फिर आंसर बुकलेट को या तो आप वहां पे, मतलब या तो आप वहां से बुकलेट आपको दिया भी जाएगा, आपका जो पोर्टल होगा डैशबोर्ड पोर्टल, उस पर एक बुकलेट हमारी तरफ से दिया जाता है कि इस फॉर्मेट में आप लिखें तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो आप खुद का भी आप लाइन खींच करके बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप व्हाइट पेज पे यूज कर सकते हैं। तो आप इसको लेंगे, आप इस आंसर बुकलेट को अपलोड भी कर सकते हैं, वहां पे अगर स्पेस दिया हुआ है आपके में तो या तो अपलोड कर दीजिए। अगर अपलोड नहीं कर पाते हैं, ठीक है, क्योंकि टाइम वहां पे लिमिटेड होता है, नहीं अपलोड कर पाए क्योंकि आपको सपोज कीजिए पीडीएफ बनाने में टाइम लग गया, तो आपको एक TEST SERIES टीम की ईमेल आईडी दी जाएगी, उस ईमेल आईडी पे सेंड कर देंगे, फिर आपका वैलिड माना जाएगा, ठीक है। वो चेक करके आपको बतला दिया जाएगा कि आपका क्या है। रही बात कि sir paper three and four and GSG का कहा आपने कि सिक्स पेपर्स हो जाएंगे तभी दूंगा, तो क्या ऐसा तो नहीं कहीं कि आ, हम जो जैसे पेपर थ्री दिया पेपर फोर नहीं दे पाए तो हमको उसका पता ही नहीं चलेगा कि कितना मार्क्स है। मार्क्स पता चलेगा, आपके परफॉर्मेंस कार्ड जाएंगे। एक पेपर थ्री के बेसिस पे ऑल इंडिया रैंकिंग भी दी जाएगी।
उस ऑल इंडिया रैंकिंग का कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं होगा, क्योंकि एक केवल केवल पेपर थ्री से आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग डिसाइड नहीं होती है। तो पेपर थ्री के बेसिस पे आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग डिसाइड नहीं होगी। देखिए, जो आप सोचते होंगे कि सर इंटरव्यू का, तो इंटरव्यू में हम लोग मिनिमम मार्क्स मान के चलते हैं हमेशा, ठीक है। तो ऐसा होगा कि जीएस का चेक कर दिया जाएगा, जी का भी चेक कर दिया जाएगा, पेपर थ्री फोर भी चेक करके आपको बतला दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन वही है कि उस ऑल इंडिया रैंकिंग से अच्छा है कि सिक्स पेपर्स दो, उसकी ऑल इंडिया रैंकिंग लो। दिया दोनों केस में जाएगा, पेपर वन एंड टू का ऑल इंडिया रैंकिंग तो नहीं है, स्कोर आपका ऑन द स्पॉट मिल जाएगा, जो ही आप देंगे उसी समय। सब्जेक्टिव पेपर के लिए आप जब टेस्ट देंगे, आपको जब उसकी मार्किंग मिल जाएगी तो आप चाहें तो हमसे बात कर सकते हैं, या फिर TEST SERIES टीम के कोई भी मेंबर आपसे बात कर सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि मैं ही बात करूं, मैं कोशिश करता हूं कि मैं अटेंड कर लूं, लेकिन अगर नहीं कर पाया तो TEST SERIES टीम के दूसरे मेंबर जो हमारे हैं वो बात कर लेंगे आपसे, और वो लोग आपको बतला देंगे कि क्यों आपका मार्क्स कहाँ पे कम आया है और वहाँ पे क्या सही करें तो आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको बतलाई जाएगी। Paper three four general study general English के लिए कोई भी आपको आंसर नहीं दिया जाएगा, ये मैंने पहले ही बतला दिया कि क्यों नहीं दिया जाएगा। आप वीडियो कॉल असेसमेंट जो है ले सकते हैं। उसके अलावे बिल्कुल आपका सिंसियरिटी, क्योंकि आप घर पे बैठ के दे रहे हैं, तो मैंने पहले ही कहा कि सेल्फ डिसिप्लिन्ड गाय होगा वही ऑनलाइन लेना, नहीं तो ऑफलाइन भी चल रही है, दिल्ली आ जाओ, ठीक। चलिए, तो ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अब इसका शेड्यूल देख लीजिए, एक शेड्यूल जो है वो आपका दिख रहा है यहाँ पे, शेड्यूल आप लोग वेबसाइट पे देख लेंगे, लेकिन दूसरा शेड्यूल भी आने वाला है, तो आप लोग लेकिन इसी शेड्यूल में ले लीजिए क्योंकि फ्लेक्सिबल टाइमिंग भी है। यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ भी है कि this is the schedule of test series starting from thirty January, तीस जनवरी से स्टार्ट हुआ है। In exceptional cases if some student are not able to attend the test in the scheduled time, they can attempt the test at their own flexible time. तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका कोर्स है, और कोर्स लेना सिर्फ इसलिए चाहिए क्योंकि मैं मानता हूं इंडिया में इससे अच्छा टेस्ट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये बेस्ट ऑफ बेस्ट तैयार किया गया है। तो आप एक बार जो है इस TEST SERIES को लीजिए, अगर आप पूरी तरीके से तैयार हैं तो ही लीजिए, नहीं भी तैयार हैं तो आप लेकर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि अगले साल भी ये रहेगा आपके पास, तो ट्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो होप सो कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि TEST SERIES हमें SUNRISE CLASSES पे ही क्यों लेना चाहिए, और लेना ही चाहिए, ठीक है। वो कहते हैं ना कि करत करत अभ्यास ते जरमती होत सुजान, और रसरी आवत जात ते शिल्पल परत निशान। तो वो वाली सिद्धांत है। हमारे यहाँ इतने प्रैक्टिस कराए जाते हैं कि बच्चे, बच्चे की, बच्चे की पसीने छूट जाते हैं, मैंने देखा है।
मतलब बच्चे कहने लगते हैं कि सर इस सप्ताह नहीं सर, अगले सप्ताह, इस वीक नहीं सर, नेक्स्ट वीक, ये कहना पड़ जाता है स्टूडेंट को, समझ रहे हैं। ऑनलाइन में भी मतलब सारे बच्चे नहीं दे पाते हैं, क्यों? ऐसा नहीं कि सबको मिल जाता है, लेकिन नहीं देते हैं। रीजन है, they are not devoted as much as I am. हम आपसे ज्यादा डिवोटेड हैं आपके एग्जाम के लिए। तो आप लोग जो है आइए TEST SERIES लीजिए, और मुझे लगता है कि इससे अच्छा TEST SERIES ना हो नहीं सकता है, ठीक है। चलिए ओके।